मैं दूध वाला हूँ, मिल्कमैन हूँ, आगे कैसे बढ़ूं? तो भाई मेरी बात ध्यान से सुनो। आपने मुझसे मेरे फेसबुक लाइव पे ये सवाल पूछा था ना, अब आपको जवाब देता हूँ इस वीडियो में। अगर आपको अपना Dairy का काम आगे बढ़ाना है तो एक बात ध्यान से सुन लो। Dairy में सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं दूध से, है ना? आप उसी से घी बनाते हो, उसी से पनीर बनाते हो। आपको ध्यान रखना है कि आप ऐसे प्रोडक्ट्स में जाओ, यानी ऐसे प्रोडक्ट्स की कैटेगरीज बनाओ जहाँ पे कि आपकी मार्जिन सबसे ज्यादा हो और जहाँ पे कि आपका जो कस्टमर है उसकी यूटिलिटी सबसे ज्यादा हो। यूटिलिटी का मतलब होता है भाई कस्टमर के लिए कोई ऐसी चीज जो उसके काम की है। अब कस्टमर के लिए सबसे ज्यादा काम की चीज बार-बार कौन सी होती है? देखिए हमारे जैसे जो वेजिटेरियन लोग होते हैं उनको पनीर खाना बहुत पसंद होता है, तो भाई दूध से ही बनता है पनीर, और साथ में अगर आप पनीर बना दें तो पनीर के साथ ही बनती है मुर्गी छेना, वो जो बड़ी अच्छी मिठाई होती है। आप जरा समझिए इस बात को, आज दिल्ली शहर में चार सौ रुपए किलो बिकता है पनीर, अच्छा फ्रेश पनीर चार सौ रुपए किलो। सोचिए जरा इस बात को, अगर आपने ऐसा Dairy का प्रोडक्ट बना दिया जो चार सौ रुपए किलो, पांच सौ रुपए किलो, साढ़े पांच सौ रुपए किलो बिकना शुरू हो जाए, आपका बिज़नेस अपने आप चल जाएगा। मुर्गी छेना ये ऐसी एक मिठाई है जो लोग वैसे ही खा जाते हैं, ऐसी शौक शौक में खा जाते हैं। सोचिए जरा, आपकी Dairy का प्रोडक्ट वहाँ पे बन सकता है। आपको केवल एक काम यह करना है कि फ्रेश प्रोडक्ट देना है कस्टमर को हमेशा, और फ्रेश प्रोडक्ट के साथ ऐसा प्रोडक्ट पे ध्यान देना है, ऐसी कैटेगरी पे ध्यान देना है जो कस्टमर को बार-बार चाहिए हो, हर तीन दिन में, हर चार दिन में, हर पांच दिन में चाहिए हो, ताकि आपकी वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शंस बढ़ जाए। वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन मतलब कि भैया मान लीजिए पारितोष जी ने एक, एक किलो पनीर लिया, अब एक किलो पनीर मान लीजिए मेरे घर पे चलता है एक हफ्ता, मान लेते हैं, तो क्या मैं एक हफ्ते बाद दोबारा आपके पास आऊँगा? या क्या खुद आपके पास ऐसी ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी होगी कि आप मुझे व्हाट्सएप भेजेंगे कि पारितोष जी आपने एक हफ्ता पहले पनीर लिया था, खत्म हो गया होगा, दोबारा भिजवा दूँ एक किलो, मुझे आप यूपीआई से पेमेंट कर दो। अगर आपने ऐसा इंप्लीमेंट कर दिया तो भाई एक बात साफ है कि पनीर लेने जाना, जाने में मेरा आप समय बचाओगे। और मैं तो आपको एमबीए प्लस में हमेशा समझाता हूं ना, कस्टमर आपसे तब खरीदता है जब या तो आप उसका, उसका समय बचाओ, या उसका पैसा बचाओ, या उसको पैसा बना के दो। अब भाई मैं आपसे कुछ खरीद रहा हूं, आप मुझे यहां पे पैसा तो बना के नहीं दे रहे, मेरा समय बचा सकते हो और पैसा बचा सकते हो। तो अच्छी प्राइस पे अगर आप मुझे बार-बार खुद ही ऑटोमेटिकली डिलीवर कर दो अपना सही यूटिलिटी वाला प्रोडक्ट अपनी Dairy का अच्छे ब्रांड के साथ, तो क्या होगा, आपका Dairy का बिज़नेस तेजी से आगे बढ़ेगा। ये बात पक्की है। अब आजकल लोग क्या करते हैं कि मेरे को Dairy एक्सपैंड करनी है। अरे भैया भारत देश के किसी भी जगह पे चले जाओ, लाखों लोगों की जनता है हर जगह, और अब तो हम दुनिया का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन का देश होने वाले हैं, लाखों लोग हैं हर जगह। अगर आप अपने रीजन में भी बैठकर सबसे बड़ा Dairy का ब्रांड ब-, बन गए ना, तो करोड़ों का टर्नओवर होगा आपका, ये बात क्लियर है।
बस बात दो साफ रखना, एक, आपके काम में मिलावट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जितनी जल्दी ब्रांड बनेगा उतनी जल्दी नीचे जाएगा, क्योंकि इंसान खा रहा है। और दूसरी बात, जब भी आप अपना Dairy का कोई भी प्रोडक्ट, चाहे वो पनीर हो, चाहे वो मुर्गी छेना हो, चाहे वो दूध हो या कुछ और हो, आप कभी दें तो उसको अच्छे से पैकेज करके दें ताकि आप एक ब्रांड बना पाएं। अब बाजार में जब खुला पनीर लेने जाते हैं तो लोग क्या करते हैं, लोग उसको वो वाइट एक पेपर की शीट में पैक करके दे देते हैं। वैसे नहीं करना, आप प्रॉपरली उसको पैक करके दीजिए ना, लोग बार-बार आपके पास आएंगे, क्योंकि लोगों को पता है ये खाने की चीज़ है, अच्छी चीज़ है, हेल्दी चीज़ है। आपको एक कमाल की बात बताऊं, आपके सबसे बड़े सेल्समैन पता है कौन है? सारे के सारे न्यूट्रिशनिस्ट, सारे के सारे डाइटिशियन। इस जितने भी डाइटिशियन हैं, जितने भी न्यूट्रिशनिस्ट हैं, अगर आप उनकी बात सुनेंगे तो वो बोलते हैं कि भैया पनीर खाओ, तो वो तो वैसे भी सेल कर रहे हैं आपकी, आपका आधे से ज़्यादा काम तो हो गया, डिमांड तो क्रिएट हो गई, सप्लाई आपको करनी है। अगर सही ब्रांडिंग के साथ, सही पैकेजिंग के साथ आप सप्लाई कर दें कस्टमर को, तो भैया आपका काम चल जाएगा। और सही मार्जिन की कैटेगरी के प्रोडक्ट में अगर आप घु-, घुसें तो आपका बिज़नेस चल जाएगा। समझ आ गई बात? अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो भाई ये तो केवल एक मैंने बिज़नेस का विश्लेषण किया है इस वीडियो में। ऐसे हजारों बिजनेसेस का मैं विश्लेषण करता हूं सादी आसान हिंदी भाषा में, किसी को भी समझ आ जाती है मेरी मोबाइल ऐप में, जिसका नाम है एमबीए प्लस। इस मोबाइल ऐप में मैं और मेरे साथ बहुत सारे और एक्सपर्ट्स आते हैं जो आपको ऐसे ही बिज़नेस करना सिखाते हैं। अगर आप बिज़नेस करना सीखना चाहते हैं और अपनी प्रॉब्लम से दूर हटना चाहते हैं, बिना लालच के सेवा करके बिज़नेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो एमबीए प्लस में आ जाइए। ये पूरी लाइफ टाइम का मैंने प्रोग्राम बनाया है ताकि आप और मैं जुड़े रहें पूरी लाइफ टाइम तक, एक दूसरे से सीखते रहें, अपना बिज़नेस आगे बढ़ाते रहें। और इसकी फीस है केवल तीन हज़ार रुपये। चौंक गए? नहीं नहीं, चौंको मत, सच्चाई से केवल तीन हज़ार रुपये फीस है पूरी लाइफ टाइम के लिए। मैं नहीं चाहता कि भारत देश को लोन लेना पड़े मेरा प्रोग्राम करने के लिए। मैं चाहता हूं कि आप अपना अस्सी परसेंट पैसा और समय लगाएं अपने बिज़नेस को बढ़ाने में और केवल बीस परसेंट पैसा और समय लगाएं मुझसे सीख कर जाने में। आइए एमबीए प्लस में, बढ़ाइए अपना बिज़नेस, लेके जाइए भारत को आगे। जय हिंद।